आइए अब हम Raoult's law के बारे में थोड़ी सी स्टडी करते हैं। Raoult's law के according ratio of partial pressure of any component to vapour pressure of that component in pure state is equal to mole fraction होता है। और हम इसे ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि partial pressure of any component it is basically equal to vapour pressure of that component in pure state multiplied by its mole fraction. अब मान लीजिए कोई कंपोनेंट अगर B होता तब B के लिए मेरे पास आ जाता PB divided by P naught B is equal to XB और PB is equal to P naught B multiplied by XB। अब अगर हम Dalton's law of partial pressure के अकॉर्डिंग देखते हैं तो Dalton's law of partial pressure कहता है कि अगर दो कंपोनेंट्स हैं तो उसका P total जो होगा that will be equal to PA plus PB हो जाएगा। अब इसके केस में PA की वैल्यू हमारे पास ऊपर आ गई है और PB की वैल्यू ये आई है, तो मेरे पास मैं लिख सकता हूं कि P total is basically equal to P naught A into X A plus P naught B into X B. अब हमें पता है कि X A plus X B is equal to one होता है, तो यहां पे मैं लिख सकता हूं कि X A is equal to one minus X B. अब जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि इस एक्स ए की वैल्यू मैं इस इक्वेशन में यहां पे पुट कर सकता हूं। तो जब हम ऐसा स्टेप करेंगे तो मेरे पास आएगा P total is equal to P naught A। अब एक्स ए की जगह मैंने क्या पुट करना है, वन माइनस एक्स बी, तो one minus X B plus P naught B multiplied by X B. तो यहां पे मेरे पास ये स्टेटमेंट जो है वो बन जाएगी। अब अगर हम नेक्स्ट स्टेप देखें तो इसको मैं P total is equal to P naught A minus P naught A into X B लिख सकता हूं plus P naught B into X B लिख सकता हूं। तो यही फॉर्मूला जो बनेगा that will be P total is equal to P naught A। अब इन दोनों में अगर मैं एक्स बी कॉमन निकाल लूं तो एक्स बी मैंने कॉमन निकाल लिया और ये बच गया P naught B minus P naught A।
तो ये जो फॉर्मूला है ये एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने के लिए मुझे हेल्प करेगा। तो ये हमारा रिक्वायर्ड फॉर्मूला है कि P total is equal to P naught A plus X B multiplied by P naught B minus P naught A. हम ये मान रहे हैं कि जो बी है वो ज़्यादा वोलाटाइल है एज कंपेयर टू ए, जिसकी वजह से पी नॉट बी की वैल्यू।